सोनी टीवी का one of the most popular शो कुछरंग प्यार के ऐसे भी सीजन 3 के साथ जल्दी वापसी करने जा रहा है हाला कि शो की पूरी ओरिजिनल कास्ट इस शो का हिस्सा होगी लेकिन इस सीजन में कुछ नई एंट्रीज भी होगी और इन में से एक नाम है एक्टर दीपक वाध्वा का दीपक शो में सोनाक्षी के बेस्ट फ्रेंड अधित्य का कैरेक्टर प्ले करते नजर आएंगे अपने कैरेक्टर के बारे में बात करते हुए दीपक ने बताया कि मैं शो में सोनाक्षी का बेस्ट फ्रेंड और बिजनस पार्टनर का कैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ मेरा character अधित्य सोनाक्षी का guiding force होगा जो अपनी marriage में problems face कर रही है अधित्य सोनाक्षी की उनकी शादी की problems पर काम करने में help करेगा और मुझे उमीद है कि लोगों को ये character पसंद आएगा जब दीपक से पूछा गया कि क्या शो में उनका सुनाक्षे के साथ कोई लव एंगल भी होगा इसके जवाब में दीपक ने कहा कि नहीं अधित और सुनाक्षे के बीच में ऐसा कुछ नहीं होगा वो सिर्फ दोस्त रहेंगे मेरे जादा तर सीन्स अभी तक एरिका के साथ रहे हैं और उनके साथ वर्क करने का एक्सपियेंस बहुत ही अच्छा रहा है इसके अलावा सिलिक उड़ी में पूरी कास के साथ भी हुलाकात हुई थी जब दीपक से पूछा गया कि उन्होंने अपनी वापसी के लिए कुछ रंग प्यार के ऐसे भी को क्यों चुना है इस सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि ये एक बहुत ही अच्छा रूल है और कुछ रंग प्यार के ऐसे भी एक बहुत ही popular show है जब मुझे ये offer मिला तो second wave खतम हो रही थी और मैंने अपनी vaccination का first dose भी ले लिया था इसलिए मैंने फिर से एक बार काम करने का फैसला लिया एक actor के रूप में आप shooting के माहूल को miss करते हैं और कुछ नया करने की कोशिश करते रहते हैं तो कितने excited हैं आप दीपक वाधवा की कुछ रंग प्यार के essay भी में entry के लिए हमें comment करके जरूर बताएं और television की ऐसी ही सारी latest updates के लिए चैनल सब्सक्राइब करना न भूले